मित्रों, पौराणिक गजब गपोड़ों की श्रृंखला में आपके सामने महान गपोड़ा लेके आया हूँ। ब्रह्मवैवर्त पुराण में वैसे ही पहले से बहुत गपोड़े हैं, पर एक ऐसा गपोड़ा लेके आया हूँ, महान ऋषि कश्यप। ऋषि कश्यप की इन स्वार्थी पाखंडी मूर्ख लोगों ने धज्जियां उड़ा दी। महान कश्यप ऋषि एक वैदिक ऋषि थे, इनकी गणना सप्त ऋषियों में की जाती थी और इनका वर्णन ब्राह्मण ग्रंथों में, ऐतरेय शतपथ ब्राह्मण ग्रंथों में भी इनका वर्णन मिलता है। ऐसे महान ऋषियों की धज्जियां उड़ाने में इन स्वार्थी पाखंडी मूर्ख लोगों ने कोई कमी नहीं छोड़ी। कश्यप ऋषि के नाम से कश्मीर बसा है, आपने द कश्मीर फाइल में सुन लिया होगा। ऐसे महान जितने भी ऋषि थे उनकी सबकी धज्जियां उड़ा दी गई इन स्वार्थी पाखंडियों द्वारा। ब्रह्मवैवर्त महापुराण ब्रह्मखंड अध्याय नंबर बीस। है शौनक, इतना कहकर वे मुनि श्रेष्ठ मौन हो गए। उधर वह वृषली नारी शुष्क कंठ तथा तालु की स्थिति में होकर स्थित हो गई। इसी समय मेनका अप्सरा उसी मार्ग से जा रही थी। उसकी जंगा वस्तनों को देखकर कश्यप मुनि का वीर्य स्खलित हो गया। वारे गपोड़ी लालो, वाह, ऐसे हैं आपके पुराण। सुनो फिर से। इसी समय मेनका अप्सरा उसी मार्ग से जा रही थी। उसकी जंगा वस्तनों को देखकर मुनि कश्यप का वीर्य स्खलित हो गया। यह देखकर ऋतुस्नाता वृषली तक्षण मुदित हो गई। उसने उस वीर्य का भक्षण कर लिया। भक्षण यानी खाना। इतनी गंदगी है इन स्वार्थी पाखंडियों के पुराणों में। और ये कहते हैं पुराण साक्षात ईश्वर के अवतार व्यास जी द्वारा लिखे गए। क्या व्यास जी ऐसे पुराण लिखते हैं? वीर्य को चाट लिया, खा लिया, कुछ भी कहें, इनकी तो कोई धज्जियां उड़ाने में कोई कसर ही नहीं छोड़ते ये तो। आगे मुनि को प्रणाम करके अपने पति के पास चली गई। वहां जाकर उसने मनोहर नारी ने द्रुमिल को प्रणाम किया और समस्त गर्भ वृतांत का वर्णन पति द्रुमिल को कर दिया। गजब गपोड़े हैं इन स्वार्थी पाखंडी मूर्खों के, और कहते हैं पुराणों में रस टपका है। वास्तव में ये सच कहते हैं, बहुत रस टपक जाता है। कभी किसी अप्सरा को देखकर, इन्होंने धज्जियां उड़ा दी भ्राता जी। हृदय बहुत दुख पहुंचता है जब हम वीडियो बनाते हैं तो इतना क्रोध आता है इन स्वार्थी पाखंडियों पर, हम आपको क्या कहें। आपका अपना यूट्यूब चैनल है। धन्यवाद जी।